हिंदी सिनेमा का वो नाम जिसे हमेशा इज्जत से लिया गया। bollywood में मां का किरदार तो कई अभिनेत्रियों ने निभाया, लेकिन सिल्वर स्क्रीन पर एक मजबूर और गरीब मां का चित्रण जैसा निरूपा रॉय ने किया वैसा कोई और अभिनेत्री कभी कर नहीं पाई। bollywood में इन्हें ट्रेजेडी क्वीन और क्वीन ऑफ मिजरी के नाम से भी जाना जाता है। निरूपा रॉय bollywood में ममता का प्रतीक बन चुकी थी। आलम यह था कि जब भी फिल्मी मां का जिक्र कहीं तो हो तो जहन से सबसे पहले निरूपा रॉय का चेहरा ही उभरता था। लेकिन आज हम आपको इनके उन बेटों के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने अपनी मां निरूपा रॉय को सिर्फ गम दिया। बदले में मां ने उन्हें प्यार दिया, लेकिन उनकी बहुओं ने भी उनका आदर नहीं किया और अंत हुआ निरूपा रॉय का बेहद बुरा। निरूपा रॉय का जन्म हुआ था 4 जनवरी 1931 को गुजरात के वलसाड़ में। बचपन में इनका नाम था कोकिला किशोर चंद्र बुलसारा। जब ये महज 15 साल की थी तो इनकी शादी Kamal Roy से हुई थी। शादी के कुछ सालों बाद फिल्मों में करियर बनाने के लिए अपने पति के साथ मुंबई आ गई थी। इनके दो बच्चे हुए थे, बेटा Yogesh Roy और बेटी Kiran Roy. इनका फिल्मी सफर कुछ इस तरह से शुरू हुआ था कि एक दिन इनके पति Kamal Roy ने एक गुजराती अखबार में एक इश्तिहार देखा। एक गुजराती नाटक कंपनी को कुछ कलाकारों की जरूरत थी। निरूपा रॉय ने इस गुजराती नाटक कंपनी को ऑडिशन दिया और इनका सिलेक्शन भी हो गया। इसी के साथ इन्हें रनक देवी नाम की गुजराती फिल्म में सिलेक्ट भी कर लिया। फिर इसी साल इन्होंने अमर राज नाम की एक हिंदी फिल्म में भी काम किया। यहां के बाद भी गौर करने वाली है कि इनके पति Kamal Roy ने भी ऑडिशन दिया था, लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था। अगले साल ये नजर आई फिल्म उद्धार में। फिर दो सालों तक इनकी कोई फिल्म नहीं आई, लेकिन फिर उन्नीस सौ इक्यावन में इन्होंने राम जन्म नाम की एक फिल्म में काम किया। फिल्मी करियर शुरू हुए पांच साल हो चुके थे, लेकिन इन्हें कोई खास पहचान नहीं मिल पाई थी। मगर फिर साल उन्नीस सौ तिरपन में रिलीज हुई बिमल रॉय की फिल्म दो बीघा जमीन में निरूपा रॉय ने अपनी एक्टिंग से हर किसी का दिल जीत लिया। निरूपा रॉय के बारे में एक दिलचस्प बात यह भी है कि 40 और 50 के दशक में इन्होंने कई सारी फिल्मों में माइथोलॉजिकल किरदार निभाए थे। उस दौर की ज्यादातर फिल्मों में ये देवी के रूप में नजर आती थी और देवी का किरदार ये इतने सशक्त तरीके से निभाती थी कि लोग इन्हें वाकई में देवी मानने लगे थे। वे इनके घर पर इनसे आशीर्वाद लेने भी आते थे। इन्होंने एक या दो नहीं, पूरी सोलह फिल्मों में देवी के किरदार निभाए था। अपने करियर की शुरुआती दौर में निरूपा रॉय ने हर बड़े स्टार के साथ काम किया, चाहे भारत भूषण रहे हो या फिर त्रिलोक कपूर हो या फिर अशोक कुमार। इन्होंने अपने दौर के हर सुपरस्टार के साथ फिल्मों में एक्टिंग की। त्रिलोक कपूर के साथ तो इनकी जोड़ी कुछ ऐसी जमी कि इन दोनों ने अठारह फिल्मों में साथ काम किया था।
लेकिन bollywood जब सत्तर के दशक में पहुँचा तो तब तक काफ़ी कुछ बदलना शुरू हो गया था। हिंदी सिनेमा रोमांस से हटकर एंग्री यंग मैन बेस्ट फ़िल्मों पर फोकस होने लगा। अमिताभ बच्चन, जिसे एंग्री यंग मैन के रूप में bollywood का एक नया सुपरस्टार मिल चुका था, और इस नए सुपरस्टार की माँ के रोल में अमर हुई निरूपा रॉय। 1975 में रिलीज़ हुई दीवार फ़िल्म में निरूपा रॉय शशि कपूर और अमिताभ बच्चन की माँ के किरदार में नज़र आई, और इस किरदार में इन्होंने इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग की कि इसके बाद तो ये bollywood में परमानेंटली माँ के किरदारों में ही नज़र आने लगी। अमिताभ और निरूपा रॉय का माँ बेटे का रिश्ता सिनेमा के शौकीनों को बेहद पसंद आया। माँ बेटे के रूप में निरूपा रॉय और अमिताभ बच्चन की जोड़ी कितनी ज़्यादा पसंद की गई, इसकी एक मिसाल है 1999 में रिलीज़ हुई फ़िल्म लाल बादशाह। अमिताभ की दूसरी पारी की इस फ़िल्म में निरूपा रॉय उनकी माँ बनी थी। और केवल अमिताभ बच्चन ही नहीं, देव आनंद और धर्मेंद्र सहित उस दौर के और भी कई बड़े कलाकारों की माँ का रोल इन्होंने निभाया था। निरूपा रॉय इकलौती ऐसी अभिनेत्री थी जिन्होंने धर्मेंद्र की माँ का किरदार भी निभाया और उनके बेटे सनी देओल की माँ का भी किरदार भी निभाया। सन 1955 में रिलीज़ हुई फ़िल्म मुनीम जी में निरूपा रॉय ने देवानंद की माँ का किरदार निभाया था, जबकि उनकी उम्र देवानंद साहब से आठ साल कम थी। बात अगर इन्हें मिले अवार्ड्स के बारे में करें तो साल 1955 में रिलीज़ हुई मुनीम जी, साल उन्नीस सौ बासठ में रिलीज़ हुई छाया और साल 1965 में रिलीज़ हुई शहनाई के लिए इन्हें Filmfare best supporting actress का अवार्ड मिला था। दीवार फ़िल्म में इनके ज़बरदस्त काम के लिए इन्हें Filmfare best supporting actress का नॉमिनेशन मिला था। इतना ही नहीं, साल 2003 में इन्हें फिल्म फेयर ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया था। लगभग 60 सालों तक चले अपने फिल्मी करियर में निरूपा रॉय ने 250 से भी ज़्यादा फ़िल्मों में काम किया था। निरूपा रॉय के किरदार की प्रमुख फ़िल्मों की बात करें तो इन्होंने माँ और ममता, घर घर की कहानी, पूरब और पश्चिम, अमर अकबर एंथोनी, सुहाग, बेताब, सरफरोश, गिरफ़्तार, मर्द, गंगा जमुना सरस्वती, इंतकाम, प्रतिकार, गंगा तेरा पानी अमृत, आँसू बने अंगारे, बेजुबान, कौन अपना कौन पराया और जहाँ तुम ले चलो जैसी फ़िल्मों में काम किया। इनके करियर की आखिरी फ़िल्म थी लाल बादशाह, जो कि साल 1999 में रिलीज़ हुई थी और जिसमें यह फिर से अमिताभ बच्चन की माँ के किरदार में नज़र आई थी। अस्सी का दशक खत्म होने तक इन्होंने फ़िल्मों से खुद को दूर करना शुरू कर दिया था। नब्बे के दशक में केवल पाँच फ़िल्मों में ही नज़र आई थी और ये पाँच फ़िल्में भी नब्बे के दशक के अलग अलग सालों में रिलीज़ हुई थी। लेकिन दोस्तों, इनसे जुड़ा एक किस्सा बताते हैं आपको निरूपा रॉय ने कई सारी फ़िल्मों में ही की है। bollywood को काफ़ी हिट फ़िल्में भी दी है। आपको बता दें कि दर्शकों को इनका माँ का किरदार काफ़ी ज़्यादा पसंद आता था। इसकी वजह से उन्हें किसी किरदार में ज़्यादातर रखा गया।
निरूपा रॉय ने पंद्रह साल की उम्र में Kamal Roy से शादी कर ली थी और वह एकदम से ही मुंबई में आकर शिफ्ट हो गई थी। लेकिन कुछ सालों के बाद में उन्हें दो बेटे हुए, जिनका नाम Yogesh Roy और Kiran Roy रखा गया। निरूपा रॉय की बहू ऊना रॉय ने अपनी सास पर दहेज लेने के आरोप लगाए और उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी। बता दें कि एक्ट्रेस को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। ये सब देखने के बाद में पूरी फिल्म इंडस्ट्री में इस बात की चर्चा होने लगी। जानकारी के लिए आपको बता दें कि निरूपा रॉय के बेटे Yogesh Roy और Kiran Roy दोनों ही जायदाद के लिए एक दूसरे से लड़ा करते थे और ये बात उनकी मां यानी कि निरूपा को बता ही नहीं थी। आपको बता दें कि दोनों बेटों ने मिलकर अपनी मां को टॉर्चर किया। इतना ही नहीं, प्रॉपर्टी की वजह से दोनों भाइयों में काफी झगड़े भी हुए और बाद में बेटे बड़े योगेश के टॉर्चर करने के बाद किरण ने भी अपनी मां को खूब टॉर्चर किया और आखिरकार 13 अक्टूबर 2004 को एक्ट्रेस सदमे में इस दुनिया को अलविदा कह गई। 13 अक्टूबर 2004 को मुंबई स्थित इनके घर में ये अचानक कार्डियक अरेस्ट का शिकार हो गई। डॉक्टरों ने काफी कोशिश की इनकी जान बचाई जा सके, लेकिन इन्हें बचाने की हर कोशिश नाकामयाब हो गई और आखिरकार तिहत्तर साल की उम्र में निरूपा रॉय ने इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। कहा जाता है कि निरूपा रॉय अपने बेटे से बेहद पार कर, प्यार करती थी, लेकिन इनकी मौत के बाद इनके बेटे योगेश और बेटी Kiran Roy के बीच इनकी प्रॉपर्टी को लेकर काफी विवाद हुआ था। ये विवाद इतना ज्यादा था कि मीडिया में ये खूब सुर्खियों में रहा था। इनके दौर की एक और अभिनेत्री थी जिनका नाम था श्यामा। श्यामा से इनकी बड़ी गहरी दोस्ती थी। जब निरूपा रॉय की मृत्यु हो गई तो श्यामा फूट फूट कर रोई थी। निरूपा रॉय को इस दुनिया से गए कई चुके हैं, लेकिन आज भी लोग इन्हें बहुत याद करते हैं। अपनी बेमिसाल अदायगी से निरूपा रॉय ने bollywood में जो अपना मुकाम बनाया था उसे हमेशा याद किया जाएगा। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए।